नमस्ते, हेरीना's cooking लैब में स्वागत है आपका। आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं
Jain kela poha बनाएंगे। बिना आलू और प्याज के ये Poha बनाने के साथ साथ कुछ ऐसी टिप्स भी आपके साथ शेयर करूंगी जिससे आपके Poha है वो ना ही टूटेंगे और ना ही जो आपका बर्तन है उसमें नीचे चिपकेंगे। तो चलिए बहुत ही आसान और काफ़ी सारे घरों में बनने वाले ये Poha की रेसिपी बहुत सारी छोटी छोटी टिप्स के साथ बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 3 कप Poha लिए हैं। Poha स्पेशल जो बटाटा Poha आते हैं इंदौर के, वही लीजिए, उससे आपके Poha एकदम परफेक्ट बनेंगे। Poha बनाने में दूसरा बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप ये है कि आप पोहे को धो के कम से कम नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर वाला पानी आता है उसमें 3 से 4 मिनट के लिए भिगो के रखें। 3 मिनट Poha को भिगोने के बाद इस तरीके से कोई भी एक छलनी ले लीजिए और उसके ऊपर सारे Poha को निकाल लीजिए। सारा पानी छलनी में से नीचे निकल जाए, फिर Poha को ऐसे ही 15 मिनट के लिए रखिए। ये तीसरा बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है जिससे आपके Poha कढ़ाई में नीचे चिपकेंगे नहीं। एकदम परफेक्ट बाहर जैसे Poha बनाने के लिए ये स्टेप बहुत ही ज़रूरी है। कम से कम Poha को 15 से 20 मिनट के लिए इस तरीके से छलनी में रखिए। 20 मिनट के बाद एक पैन में तेल रखेंगे। यहाँ पे मैंने नॉनस्टिक की कढ़ाई ली है, आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं। 3 टेबलस्पून ऑयल गरम रखा है, 3 जो बड़े वाले चम्मच आते हैं वो। अब इसमें 2 टेबलस्पून जितने मूंगफली के दाने डालेंगे। इसे 1 से 2 मिनट के लिए भुनेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें 1 टेबलस्पून जीरा डाल देंगे, 1/4 टीस्पून हींग डाल देंगे, थोड़े से मीठे नीम पत्ते डालेंगे, 3 से 4 हरी मिर्च चॉप की हुई डाल देंगे। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो हरी मिर्च कम डालिए। एक कच्चा केला इस तरीके से छोटे छोटे पीस करके डालने हैं। अब इसे हिलाते हुए मीडियम फ्लेम पे कम से कम 3 से 4 मिनट के लिए पकने देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipes पसंद आ रही है पर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी चैनल पे आने वाली सारी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन को तुरंत मिल जाए। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अभी ज़्यादा नमक नहीं डालना है, पोहे में भी हम थोड़ा नमक डालेंगे। 1/4 टीस्पून हल्दी डाल देंगे। अब इसे हिला के मिक्स करेंगे और ढक के कम से कम 2 से 3 मिनट के लिए और पकने देंगे। 3 मिनट के बाद ढक्कन हटा के चेक करेंगे। अब इसमें 1 से 2 टेबलस्पून जितना पानी डालेंगे। पानी डाल के हिला के इसे वापस से 1 से 2 मिनट के लिए पकने देंगे। 2 मिनट के बाद चेक करेंगे। देखिए कच्चे केले अच्छे से पक गए हैं। आप इसे ये एक बार तोड़ के या दबा के भी चेक कर सकते हैं। अब इसमें Poha डाल देंगे।
अब स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हमने पहले भी नमक डाला हुआ था, इसलिए इस वक्त थोड़ा संभाल के नमक डालें, ज़्यादा नहीं हो। शक्कर डालेंगे। मैंने यहाँ पे 1 टेबलस्पून शक्कर डाली है। अगर आप मीठा खाना पसंद नहीं करते तो शक्कर को स्किप कर सकते हैं। 2 टेबलस्पून लेमन जूस डाला है। 1/4 टीस्पून गरम मसाला डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को और पोहे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कभी भी आप पोहे बनाएं तो हल्दी डालते हैं वो तड़के में डालिए, ना कि पोहे में, जिससे पोहे में हल्दी अच्छी तरह से मिक्स होगी। पोहे बनाना बहुत ही आसान है। सिर्फ आप जो पोहे भिगोते हैं और पोहे को छलनी पे निकाल के रखते हैं, बस उस टाइमिंग का ही आपको ध्यान रखना होता है। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। इसे भी एक बार पोहे में मिक्स कर लेंगे। अब पोहे को ढक के 2 से 3 मिनट के लिए पकने देंगे। तो लीजिए, हमारे Jain kela poha सर्व करने के लिए तैयार है। इस Poha को गर्मा गर्म ही सर्व करें और अगर आपको Poha कुछ देर बाद सर्व करने हैं तो नीचे कढ़ाई में थोड़ा सा पानी रख दीजिए और उसके ऊपर कोई भी कटोरी या तो बर्तन में Poha रख के फिर ढक के उसे गर्म करें। इस मेथड से Poha गर्म करने से जैसे ऐसा लगेगा कि आपने Poha जस्ट बनाए हैं। इस पोहे को ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया और रतलामी सेव से गार्निशिंग करेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़े से ऊपर से अनार के दाने भी डाल सकते हैं। इस पोहे की रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और आपके ओपिनियन यूट्यूब में कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर कीजिए। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करके शेयर करना ना भूलें और चैनल को मेरी अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर ले।